हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर जीयर से दू कंसल्टेंट गेस्ट्रोंटोलोजी मनिपॉल होस्पिटर पर ट्यारा तो अधना लूबरू हो रहे हैं जी में कि तो अनु पता है जुलाई मांथ विच हुन्दा वर्ड हैपिटाइट्स दे तो ए दे दा में मोटिव है आप अन लेमें लेंग्विच जी आप देखने हैं ते हैपिटाइट्स इस इंफ्लामिशन अफ लिवर सो इदे मुल्टिपल कॉसे हुन दे है जिमें कि इत कुड बी वाइरल ड्रॉग अनु दूस्पिटाइट्स हो सकता जा अलकोहल बहुत कॉमन कॉज आपन जाव दे विच हैप अपर जाएपिटाइट्स है जीड़ा बहुत हुन एपीडेमिक हो गया विकाल फैटी लिवर सो इस ताइम जो इस साल दे टवंटी टवन्टी टू दी थीम हा हैपिटाइट्स हैपिटाइट्स दी लिएगा वाइरस विल न वेट तो अगर हो नहीं वेट का लेगा तै राइट टाइम ते डाइग्नोसिस दा बहुत इंपॉरेंट हा एंड डाइग्नॉस्टिक जड़े टैस्ट हुन देया देली ओ बड़े रैडली वेलेबल हा जिमें की हैपिटाइट्स अगर वाइरल दीगाल करिये ताब वाइरल हैपिटाइट्स देब ज़्यादा जड़े हैपिटाइट्स वी दा बेस्ट पर्ट है भी अपने को ली हफिटाइट्स B दी इक वैक सिन अवेलेबल हा जिद मां ओ भात पता लागएब एक सी आउडली एंगे वेकसिनेश्यन आ अप आ इस नहीं प्रवेंट का सके देया है frequency जो नोह लोग प्रिस भीनेटेटों कर च स्लो वाइरस हा लिवर स्रॉसिस का साथ ते लेटर ओन लिवर दियां कॉंप्लिकेशन लाइक लिवर कैंसर भी हो सकता है यह थोड़ी जी नेक्टिव गाला है देली कोई वैक्सिन इस नॉट अवेलेबल बट एदा बैस्ट पार्ट थी टीटमेंट बहुत ची वेलेबला इन अगर आपा राइट ताइम ते नू डाइग्नोज करी ए ते नू टाइमली टीट करी ए इट्स कॉरेबल बट इनग दे विच अगर आपा टाइमली इच डिले कर दिये था लिवर ते इहे बैद इंपक्त हों करके लिवर सुकर सक द गाना जिन आपा लिवर स्रूसिस कनने सो लिवर स्रोसिस कैन बी एर्रवसिबल अलो तो आफर सम स्टेज ओ स्टेज देविच अपनु लिवर ट्रांस्पनाटेशन दी लोड पैसाग दिया ते पेशन कॉंपलिकेट हो सदा विद मुल्टिपल कॉंपलिकेशन लाइक पानी आना खूंदी उल्टी आना सो ए सारिया अपने ओवराल सारा कॉस्ट फेक्टर एंड बहुत ज्यादा पेशन दी पेइनफुल हो जान्दा सो एदा वाइरल हैपेटाइट्स दी गाल कितिया नदर हैपेटाइटर्स जो कॉमना दैस अल्कॉलिक हैपेटाइटर्स जो अल्कॉल ओवर कंशंप्शन ओफ अल्कॉहल होंदा एदे विच एदा अपनु है सबनु पता अल्कॉहल कंशंप्शन तो बाद यो अल्कॉहल लॉंक टाम आफ्टर लाइक फाइव तैन यह कंशंप्शन तो बाद लिवर होली होली दाउन जाना शुरू हो जान्दा सो एदे लिवी राइट ताइम ते आपा अगर गे डाइट अरे एक बाद ए मेथा वी डाइट दे विच बहुत पेशेंट साड़े को होंदिया यह हैपिटाइटस दे उना नू मोस्ली खाना बहुत कटा आके ओ डरे होंदिया वी किते खाना हलका खाना एदेच एक चीज बहुत मैं क्लियर कन चाना वी एदेच अच्छान वी काने ही हो हल्दी, नॉमल, मिर्च, सॉल्ट, सॉल्ट इन्टेक पेट्स पानी पर नासुर होंदा ओडो भी वी स्टाइट स्साल्ट रस्टिक्शन जो सॉल्ट कट अना होंदा अदरबस एक यूट हैपिटाइटर विच लेनी है अच्छी नॉमल डाइट इन फैटी लिभर एक लायफ्स्टाइल प्राप्लम है जीदे भीच से देंडर्यल आप्स्टाइल, स्ट्रेस, फास्ट फूड इंटेक, जूसी देना हुंदा सो इदे भीच आपनो मेन चेंज न डाइक ऑफ एक्सेस आज़ा हो अपने मेन पार्ट core of treatment is diet and exercise diet देविच आपा शुगर इंटेक कट्डाउं करनी है and juices fast food जिनने भी like creams हो गया sauces हो गया all these cut down करनी है and second इदे exercise देविच 40 to 50 minutes the daily exercise at least five days in a week जड़ी आसी recommend कर देया so that patient no weight loss target weight loss on the five to ten percent of baseline like if patient is 90 kg तो 9 kg weight loss करना over the period of six month to one year so fatty liver बहुत simple problem हा अगर right time ते diagnose करो and treatment बड़ी simple हा that is diet and exercise medicine दा बहुत रोल नहीं हागा there are some medicines जड़ी हां किसे state ते सी fatty liver भी शुरू कर देया in case some लगदा भी नाल पेशन वे associated dyslipidemia जाँ शूगर है इसले otherwise fatty liver the treatment is diet and exercise and बाकी जड़ी another hepatitis जब पागल करिया after like viral alcohol and fatty hepatitis is drug induced hepatitis वो sometime कोई herbal पो डख लेया नाल जड़ी है hepatitis होंदा वो भी बहुत common होंदा because sometime patient can present with acute liver failure also हो setting range so जिन्ने भी अपाँ प्रडक्स लेने आउँ ते अनलखना भी अपनो कोई भी ऐसे अनौथराइज जड़ी product herbal medicine जड़ी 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 होंदा आपनो अपनो ओरड करने चाही दी है and there are certain few तुछ रहर काुसुट आप अपाटार्ण से तानू आप अपन लगदाता तानू गेस्टरॉट्छ न जाके चंसर्ट चाहिदा and in Manipal hospital we are giving all the facilities for diagnosis and treatment so this is all about awareness of hepatitis thank you